पंजाबी फिल्मों के मशहूर अभिनेता और kisaan andolan में मुख्य भूमिका निभाने वाले दीप सिद्धू का एक सड़क हादसे में मंगलवार को निधन हो गया। उनकी गाड़ी दिल्ली के पास कुंडली बॉर्डर पर दुर्घटनाग्रस्त हो गई, जिसमें उनकी जान चली गई। दीप सिद्धू के साथ गाड़ी में एक महिला मित्र भी थी, जो हादसे में घायल हुई है। दीप स्कॉर्पियो कार में सवार थे, जब उनकी गाड़ी एक ट्रॉली से टकरा गई। एक स्कॉर्पियो गाड़ी में दीप सिद्धू जा रहे थे, तभी सड़क किनारे खड़ी एक ट्रॉली से उनकी गाड़ी जा टकराई। हादसा Sonipat जिले में हुआ है। दीप सिद्धू के शव को खरखौदा के अस्पताल में पोस्टमार्टम के लिए रखा गया है। मौके पर पहुंची police के मुताबिक गाड़ी में मौजूद महिला की हालत गंभीर है। kisaan andolan के दौरान पिछले साल लाल किले पर हुई हिंसा के मामले में अभिनेता दीप सिद्धू का नाम सामने आया था। उन्हें इस मामले में गिरफ्तार भी किया गया था। कई महीनों तक जेल में रहने के बाद उन्हें जमानत मिल गई थी। जमानत याचिका में दीप सिद्धू ने अदालत में खुद को बेकसूर बताया था। उन्होंने कहा था कि उसे फर्जी तरीके से मामले में फंसाया जा रहा है। तब कोर्ट में दीप सिद्धू के वकील ने उनका पक्ष रखते हुए कहा था कि उनके पास मुवक्किल के खिलाफ कोई सबूत नहीं है जिससे पता चल सकता है कि उसने हिंसा के लिए लोगों को नहीं भड़काया।